जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए अपडेट के साथ जो कि एमपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती के रिजल्ट को लेकर है। फाइनली कल ही आप लोगों के मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की जो एग्ज़ाम है वो ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पर आप लोगों का अभी आंसर की आना बाकी है, उसके बाद जो प्रोसेस होगा वो आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन होगा, उसके बाद आप लोगों का साथ में रिजल्ट जारी होगा और फिर फिजिकल का प्रोसेस है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें कब कब यहाँ पर होने वाली है इसकी पूरी डिटेल्स मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूँ कि एमपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती का रिजल्ट जो है कब जारी होगा, ठीक है, फिजिकल कब से शुरू होंगे, कितना क्या समय आपके पास फिजिकल के लिए बचा हुआ है, सारी डिटेल्स इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा ताकि हर अपडेट आप लोगों को सही और सटीक मिलती रहे। अब यहाँ पर आप लोगों का जो है एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है वो कब जारी होगा ये इम्पोर्टेंट है। उससे पहले आप लोगों की कट ऑफ, ठीक है, काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूजन में हैं कि इतने आपके नंबर आ रहे हैं उस अकॉर्डिंग आपका फिजिकल में नाम आएगा या नहीं आएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें काफ़ी जो है परेशान करती है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि कितना क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है ताकि आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकें। देखिए अभी आप लोगों को आपके रॉ मार्क्स पता है, ठीक है, आपने जब एग्ज़ाम दिया तो आपको वहाँ पर जो है आपके नंबर कितने आए वो शो कर दिया है, ठीक है। रॉ मार्क्स पे जो कट ऑफ है वो कम जाती है और जब नॉर्मलाइजेशन होता है तो सभी के नंबर बढ़ते हैं, उस अकॉर्डिंग आपकी कट ऑफ भी बढ़ती है। तो यहाँ पर अभी आपके रॉ मार्क्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है, मेल कैंडिडेट अगर आप हैं और इसमें आप बात करें जनरल की, ठीक है, जनरल की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को पैंसठ प्लस नंबर अगर आपके आए हैं तो आप बिल्कुल फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। ओबीसी की अगर यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को बासठ प्लस नंबर आपके हैं तो आप बिल्कुल फिजिकल के लिए यहाँ पर आपको बुला लिया जाएगा, ठीक है। एससी कैटेगरी में देखें तो यहाँ पर आप लोगों को जो है, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को जो है बावन नंबर अगर आपके हैं, ठीक, एक मिनट, यहाँ पर एससी एसटी के लिए बावन नंबर आपके प्लस है तो यहाँ पर आप बिल्कुल फिजिकल के लिए जो है यहाँ पर बुला लिया जाएगा, ठीक है। वहीं यहाँ पर अगर हम बात करें एससी कैटेगरी के लिए, ठीक है, एससी कैटेगरी के आपको अंठावन नंबर प्लस आपको चाहिए, ठीक है, तभी आप फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेंगे। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए अगर बात करें, ठीक है, ईडब्ल्यूएस के लिए आप लोगों को साठ प्लस नंबर यहाँ पर चाहिए होगा, तब फिजिकल के लिए यहाँ पर क्वालिफाई हो सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर फीमेल के लिए बात करते हैं, ठीक है, जो फीमेल कैंडिडेट है तो यहाँ पर जनरल के लिए बात करें तो जनरल में आप लोगों का जो है मिनिमम आपको बासठ प्लस चाहिए, ठीक है, बासठ प्लस नंबर आपके चाहिए तभी आपको फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। ओबीसी की बात करते हैं, ओबीसी में फीमेल में आपके साठ प्लस नंबर आपको यहाँ पर चाहिए होंगे। एससी की बात करें तो यहाँ पर अंठावन प्लस, ठीक है, अंठावन प्लस नंबर आपके कम से कम होने चाहिए। एसटी में फीमेल की बात करते हैं तो यहाँ पर पचपन प्लस नंबर आपके चाहिए, है ना। ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं तो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस में आपको साठ प्लस नंबर जो है यहाँ पर चाहिए होंगे। ये आपका कट ऑफ कुछ इस तरीके से रहने वाला है आपके एग्जाम का, जो कि फिजिकल के लिए। आप फिजिकल में आपके जितने नंबर आते हैं उस अकॉर्डिंग दोनों के नंबर्स को मिला के आपकी जो है कट ऑफ तैयार की जाएगी। अब बात करते हैं आप लोगों के रिजल्ट की कि आपका रिजल्ट जो है कब आएगा, ठीक है, फिजिकल कब से शुरू होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आप देखिए आपके एग्ज़ाम 12 सितंबर को ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों के भी एक से दो के दिन के दिन आपको जो है आंसर की देखने को मिल जाएगी, ठीक है। एक से दो दिन के अंदर जो है आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी, जिसमें आप लोगों को दो ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। आप अपने नंबर चेक कर सकते हैं कि आपके नंबर कितने आ रहे हैं, साथ में आपको ऑब्जेक्शन करने का भी जो है वहाँ पर ऑप्शन दिया जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि आपने सही प्रश्न किया है लेकिन जो है व्यापम के द्वारा उस प्रश्न का उत्तर गलत दिया हुआ है तो आप उस पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, जिसके लिए आपको पचास रुपये फ़ी देनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद आपका जो रिज़ल्ट की बात है, ठीक है, तो रिज़ल्ट आप लोगों का इस बार देखिए मैक्सिमम अगर हम बात करें भर्तियों में तो एक महीने का समय जो है लगता है कि रिज़ल्ट आप लोगों का है, लेकिन अभी यहाँ पर आगे आने जो है चुनाव है आगे, ठीक है, तो उसी आधार पर ये भर्तियाँ भी निकाली गई थी, तो उसी आधार पर आपका रिज़ल्ट भी और जो प्रोसेस है वो होने वाला है। तो एमपी पुलिस कांस्टेबल के रिजल्ट की डेट की बात करें तो ये आप लोगों को जो है बहुत जल्द देखने को मिलेगा, 25 सितंबर है ना, 25 सितंबर के आसपास आप लोगों को जो है ये रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है, एमपी पुलिस कांस्टेबल का, जिसमें आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क्स के साथ आपको जो है नंबर पूरा बता दिया जाएगा और आपने सेकंड स्टेज के लिए क्वालिफाई किया है या नहीं किया है वो भी आप लोगों को जो है 25 सितंबर के आसपास जो है 25 या 26 सितंबर को आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। साथ में फिजिकल की अगर बात करते हैं कि फिजिकल के लिए कितना समय आपके पास है, फिजिकल कब से शुरू होगा, तो ये आप लोगों का 9 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच आपका फिजिकल शुरू हो रहा है, ठीक है। 9 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर के बीच आपका फिजिकल जो है एमपी पुलिस कांस्टेबल का शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो उस आधार पर आपके पास जितना समय है आप तैयारी को शुरू कर दीजिए, जो मैंने कट ऑफ बताई है उस आधार पर, ठीक है। अपने नंबर कितने आ रहे हैं कमेंट जरूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट आए वो आप लोगों को सही और सटीक मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।